Hello everyone, welcome to Archie's Makeover. तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। फ्रेंड्स, हमारी प्रीवियस वीडियोस में हमने क्राइलॉन के सुप्रा और डर्मा पैलेट के बारे में पूरी जानकारी ली थी कि सुप्रा और डर्मा से हम ब्राइडल बेस कैसे बनाएं, कौन सी स्किन टाइप पे, कौन सी स्किन टोन पे कौन से कलर्स यूज़ करें, इसके बारे में हमने डिटेल में वीडियो बनाई थी। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक सेंड कर दूंगी, तो आप ज़रूर देख लीजिएगा। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे स्किन टाइप्स के बारे में। अगर आपको अपना परफेक्ट स्किन टाइप पता होगा तो ही तो आप अपने स्किन के हिसाब से प्रोडक्ट ले सकेंगे ना, तभी तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा। गाइस, सोसाइटी ऑफ डर्मेटोलॉजी की एक रिपोर्ट बताती है कि 80% लोगों को अपना स्किन टाइप पता नहीं होता। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि कौन सी सिंपल टेक्निक यूज़ करके आप अपने स्किन टाइप का पता कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आपके घर में कौन सा भी फेस वॉश हो, कौन सी भी कंपनी का चलेगा, वो थोड़ा सा अपने हाथ पर ले लीजिए, उसमें लिटिल बिट वाटर ऐड कर लीजिए। हमें उसमें पानी इसलिए मिलाना है ताकि वो फेस वॉश थोड़ा सा डाइल्यूट हो जाए। ठीक है फ्रेंड्स, तो पानी को और फेस वॉश को थोड़ा सा अपने हथेली पे मिक्स करके अपने फेस पर अच्छे से लगा लीजिए, थोड़ा सा मसाज कर लीजिए। तब तक माइंड में 10 सेकंड्स काउंट कर लीजिए। 10 सेकंड ख़त्म होने के बाद आप नॉर्मल वाटर से फेस को अच्छे से धो लीजिए। हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सिर्फ नॉर्मल वाटर ही यूज़ करना होगा, ना कि वेट वाइप्स। ठीक है, नॉर्मल वाटर से ही हमें अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो फेस को नॉर्मल वाटर से धोने के बाद हम फेस को ड्राई कर लेंगे। ड्राई करने के बाद फेस को आपको वैसे ही रखना है, मतलब उस पर मॉइस्चराइज़र या कोई भी क्रीम नहीं लगानी है। और हाँ, अपने हाथों से भी टच नहीं करना है। आपको फेस को 1 आवर तक वैसे ही रखना होगा। तो चलिए अब मिलते हैं आफ्टर 1 आवर। देन मैं आपको बताऊंगी कि आपका स्किन टाइप कौन सा है। So wait and watch.
यहाँ तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच. और गाइस, एंड तक ये वीडियो देखते रहिए ताकि आपको पता चले कि आपकी स्किन टाइप कौन सी है। तो फ्रेंड्स, अगर आफ्टर वन आवर आपका फेस बिल्कुल बेजान सा, रूखा सूखा सा, बहुत ही कड़क और you know tight feel हो रहा हो, आपकी स्किन थोड़ी सी टाइट लग रही हो, वियर्ड लग रही हो, तो समझ जाइए कि आपका स्किन टाइप ड्राई है। ये सारे सिम्टम्स ड्राई स्किन टाइप के होते हैं, तो आपका स्किन टाइप ड्राई है। फ्रेंड्स, अगर आपके फेस पर फोरहेड, नोज, चिन पर अगर ऑयल आ गया हो, टी जोन पर स्पेशली ज़्यादा ऑयल हो और आपकी स्किन चिपचिपी सी, स्टिकी सी लग रही हो, तो समझ जाइए कि आपकी स्किन ऑयली है। और अगर ऑयली स्किन टाइप है तो उस पर पिंपल्स तो आते ही हैं, तो समझ जाइए कि आपके फेस पर ज़्यादा ऑयल हो तो आपकी स्किन ऑयली है। गाइस, अगर आपके टी जोन पर ऑयल है और आपके चीक्स बिल्कुल ड्राई है तो ये कॉम्बिनेशन स्किन टाइप होता है। इसका मतलब है कि आपका फेस ऑयली भी है और ड्राई भी है। ठीक है। कॉम्बिनेशन स्किन पर टी जोन पर हमेशा ऑयल रहता है और उनके चीक्स हमेशा ड्राई रहते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आफ्टर वन आवर आपकी स्किन बहुत अच्छी फील हो रही हो, बिल्कुल सॉफ्ट सी, ना चिपचिपी लग रही हो ना वियर्ड लग रही हो, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपकी स्किन नॉर्मल है। खुश हो जाइए फ्रेंड्स, ये स्किन टाइप बहुत ही अच्छा होता है। इन स्किन टाइप के लोगों को अपने स्किन केयर के लिए एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाने की ज़रूरत नहीं होती, तो आप बहुत ही ज़्यादा किस्मत वाले हो। चलिए लेट्स मूव ऑन, क्योंकि आगे भी तो लोगों को पता चले ना कि उनकी स्किन कैसी है। तो गाइस, अगर आपके फेस पर रेड मार्क्स दिख रहे हो, थोड़ी सी रेडिश स्किन दिख रही हो, स्मॉल स्मॉल दाने आए हो, थोड़ी इचिंग हो रही हो, थोड़ी सी जलन हो रही हो, स्किन रेडिश दिख रही हो, तो आप समझ जाइए कि आपकी स्किन सेंसिटिव है। तो आपको आपके स्किन की थोड़ी ज़्यादा ही केयर करनी पड़ेगी, क्योंकि सेंसिटिव स्किन को जल्दी से एलर्जी हो जाती है।
सेंसिटिव स्किन को थोड़ी ज़्यादा केयर लेनी पड़ती है, क्योंकि उस स्किन पर कोई भी प्रोडक्ट लगाने से उनको एलर्जी हो जाती है। सेंसिटिव स्किन वालों को कौन से भी नॉर्मल प्रोडक्ट्स यूज़ नहीं करने होते। उनको ज़्यादातर डर्मेटोलॉजिस्ट से ही प्रोडक्ट्स बाय करने पड़ते हैं। जो भी प्रोडक्ट्स डर्मेटोलॉजिस्ट उनको बता देते हैं या जिन भी प्रोडक्ट्स पर लिखा हो सेंसिटिव स्किन के लिए, वही प्रोडक्ट्स आप यूज़ किया कीजिए। और समझदारी से प्रोडक्ट्स खरीदना, वरना कहीं लेने के देने ना पड़ जाए। ठीक है फ्रेंड्स? तो गाइस, अगर आपको अच्छे रिजल्ट्स चाहिए तो पहले अपना स्किन टाइप पता कर लीजिए और अपने स्किन टाइप के हिसाब से ही प्रोडक्ट खरीद लीजिए और उसे यूज़ करिए ताकि आपको 100% रिजल्ट मिले। आई होप आप सबको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस या क्वेरीज हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं डेफिनेटली उन सब का आंसर करूंगी। तो चलिए मैं आपको मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। Bye bye.